नमस्कार दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं पीडी कैंपस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस सीरीज के बारे में जो हमने स्टार्ट किया है, टॉप एक सौ वन वर्ड substitution की। अगर आप ये भी कर लेते हैं तो आप एग्जाम में कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं। और मैं अगर यहाँ पर टॉप एक सौ वन वर्ड substitution की बात कर रहा हूँ तो सिर्फ ये सौ ही नहीं होंगे, इसके साथ जो मैं एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको दूंगा वो भी आपके एग्जाम के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट होगी जितने की ये वन वर्ड substitution है। ठीक है, तो आपको करना कुछ नहीं है, बस वीडियो को ध्यान से देखना है, एंड तक देखना है। और चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आज की क्लास का, one who studies election trend by means of opinion poll, के जो इलेक्शन के ट्रेंड की स्टडी करता है by means of opinion polls, जो ओपिनियन पोल आते हैं उनके द्वारा जो इलेक्शन की स्टडी करता है, इलेक्शन के ट्रेंड की स्टडी करता है ना, उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? देखो, कोई भी होता है, हर चीज की स्टडी होती है। जैसे अब इलेक्शन हो रहे हैं दिल्ली के अंदर तो वहां पे बताते हैं कि किसकी सरकार आ सकती है, किसकी नहीं आ सकती है। ये भी एक स्टडी होती है, डाटा को इंक्लूड किया जाता है, फिर उसके ऊपर रिसर्च की जाती है और फिर रिजल्ट बताए जाते हैं। तो ये जो स्टडी होती है जिसमें हम इलेक्शन के ट्रेंड को फॉलो करते हैं तो उसको सेफोलॉजी बोला जाता है। ठीक है, इसमें पहले वाला जो पी होता है ना वो साइलेंट होता है और इसको हम सेफोलॉजी बोलते हैं। तो ये अगर क्वेश्चन आता है कि इलेक्शन के ट्रेंड की स्टडी को क्या कहा जाता है तो हमारा करेक्ट आंसर होगा सेफोलॉजी। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे ये नहीं है, क्वेश्चन ये है कि जो इस स्टडी को करता है, जो इलेक्शन ट्रेंड को स्टडी करता है by means of opinion poll, उसको क्या कहते हैं? तो लॉजी तो मतलब स्टडी से रिलेटेड हो गया <clears throat> और लॉजिस्ट किससे रिलेटेड हो गया? वह व्यक्ति जो इस चीज की स्टडी करता है, तो ये इससे रिलेटेड हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next question is cardiologist. Cardio word, ये आपको नोट डाउन करनी है, जो छोटी छोटी चीजें मैं आपको बता रहा हूं कि कार्डियो वर्ड जिस भी वर्ड में आएगा तो आपको ये अंदाजा लग जाना चाहिए वहां पे कि वहां पे किस चीज की बात हो रही है। वहां पे हार्ट से रिलेटेड बात हो रही है, हृदय से रिलेटेड बात हो रही है। तो कार्डियोलॉजिस्ट कौन होता है? जो हार्ट का स्पेशलिस्ट होता है। अगर मैं कहूं कार्डियोलॉजी तो लॉजी मीन स्टडी, हार्ट की स्टडी को कार्डियोलॉजी कहते हैं और जो स्टडी करता है उसको कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं। Next word is chiropodist. Chiropodist हम उस डॉक्टर को, उस स्पेशलिस्ट को कहते हैं जो हैंड और फीट यानी कि हाथों और पैरों का स्पेशलिस्ट होता है, उसको क्या बोला जाता है? चिरोपोडिस्ट बोला जाता है। नेक्स्ट देखो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो वर्ड है ना, ये हमारा आईज से रिलेटेड होता है। किससे रिलेटेड? आंखों से रिलेटेड। ऑप्थेल्मो वर्ड जब भी आएगा तो वो आंखों से रिलेटेड होगा।
नेक्स्ट वर्ड हमारा है पैथोलॉजिस्ट। ये आज के संदर्भ में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अब आपको पता है कि कोरोना वायरस चीन के वुहान शहर में जो फैला है, तो उसके ऊपर अभी भी रिसर्च चल रही है अच्छे से कि इसका क्या रीजन है, ये क्यों फैला है, इसका रीजन क्या था, इसका वेक्टर क्या था, किस तरीके से ये चीजें फैली है, यानी कि कोज ऑफ डिजीज क्या था। तो ऐसी स्टडी जिसके अंदर कोज ऑफ डिजीज को, कोज ऑफ डिजीज का मतलब बीमारी का कारण, उस चीज की अगर स्टडी की जाती है तो उसको पैथोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। और जो स्टडी करता है उसको हम क्या बोलते हैं, पैथोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो I hope ये सारे के सारे वर्ड आपको क्लियर हो गए होंगे। इसी तरीके से हर एक क्वेश्चन के साथ आप एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे और वो भी आपके एग्जाम में उतनी इंपॉर्टेंट होगी जितने की ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? Next word is lasting only for a moment. ऐसी कोई चीज जो सिर्फ कुछ समय के लिए रहती है, हिंदी में हम इसको क्षणिक बोल देते हैं, भाई वो टेम्परेरी सी चीज है, बस एक क्षण के लिए रहती है और फिर चली जाती है। तो उस चीज को हम इंग्लिश के अंदर क्या बोलते हैं, मोमेंट्री बोलते हैं। भाई वो चीज तो एक मोमेंट की थी, मोमेंट्री चीज थी। ऐसे भी लिख सकते हैं lasting for a very short time, या फिर ब्रीफ टाइम के लिए कोई चीज रहती है, उसको हम मोमेंट्री यानी कि क्षणिक बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज नोटिस करने की है, एक वर्ड तो मोमेंट्री होता है और एक वर्ड मोमेंटस भी होता है, ठीक है। एक वर्ड होता है मोमेंटस, और मोमेंटस को देख के भी हमको ऐसे ही लगता है कि इसमें भी मोमेंट है तो ये भी क्षणिक होगा, लेकिन ये इसका मतलब ये नहीं होता। मोमेंटस एक बहुत ही अलग वर्ड है और इसका क्या मतलब होता है, इंपॉर्टेंट। तो इस वर्ड का मतलब भी इंपॉर्टेंट होता है और ये वर्ड भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप अच्छे से लिख ले कि मोमेंट्री तो जो चीज मोमेंट के लिए रहती है उसको कहते हैं, लेकिन मोमेंटस वो चीज होती है जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम बढ़ते हैं और हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट वर्ड है one who is indifferent to pleasure और पेन। इनडिफरेंट टू, पहले तो हमको क्वेश्चन समझना पड़ेगा ना, तो क्वेश्चन में ये जो वर्ड लिखा है ना इनडिफरेंट टू, इसका मतलब होता है उदासीन होना। क्या मतलब होता है इसका? उदासीन होना। और यहाँ पे उदासीन होने में उदास होने से कोई रिलेटेड नहीं है ये। उदासीन होने का मतलब नॉन रिएक्टेंट, जो चीजें किसी से रिएक्ट नहीं करती नॉर्मली आमतौर पर। जैसे लोहा है, लोहा नॉर्मली रिएक्ट कर लेता है चीजों से, जंग लग जाता है उसको, लेकिन गोल्ड यानी कि सोना रिएक्ट नहीं करता, जब भी उसको जंग नहीं लगता, तो वो चीज क्या है, नॉन रिएक्टेंट है। इसी तरीके से अगर कोई पर्सन नॉन रिएक्टेंट है तो उसको कहेंगे वो इस चीज के इनडिफरेंट टू है। इनडिफरेंट टू का मतलब वो रिएक्ट नहीं करता, कोई उसको कुछ कहे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसा व्यक्ति जिसको प्लेजर, प्लेजर मतलब खुशी, या फिर पेन, पेन मतलब पीड़ा, खुशी या पीड़ा कुछ हो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे व्यक्ति को हम स्टोइक बोलते हैं। और इसको हिंदी में बोला जाता है तटस्थ।
भाई उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। स्टोइक हम ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। लेकिन अगर मैं बात करूं स्टोइसिज्म की, मैंने आपको बताया था कि नॉर्मली अगर किसी वर्ड के पीछे I S M लगता है ना, तो इसका मतलब वहां पर किसी ना किसी प्रकार की आइडियोलॉजी की बात हो रही है। आइडियोलॉजी मतलब क्या होता है, विचारधारा की बात हो रही है, किसी ना किसी प्रकार के बिलीफ की बात हो रही है। तो स्टोइक तो वो पर्सन, वो बंदा जिसको प्लेजर और पेन से कोई फर्क नहीं पड़ता, और स्टोइसिज्म वो आइडिया, वो बिलीफ कि हाँ कुछ फर्क नहीं पड़ना चाहिए, उस चीज को हम क्या बोल देते हैं, स्टोइसिज्म बोल देते हैं। ठीक है, the endurance, endurance मतलब सहन करना, एंड्योर करना, ऑफ पेन और hardship without the display of feeling, मतलब जो पेन, पीड़ा को और हार्डशिप को सहन करता है विदाउट the display, उसको बिना दिखाए, उस चीज को हम क्या बोल देते हैं, स्टोइसिज्म बोल देते हैं। क्लियर है ये वाला क्वेश्चन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the practice और art of choosing cooking and eating good food. The practice, प्रथा को हम प्रैक्टिस बोल देते हैं, या फिर आर्ट, आर्ट क्या होती है, कला, ऑफ चूजिंग, चूज करने की, ठीक है, सेलेक्ट करने की, cooking and eating good food, मतलब एक आर्ट होती है कि कौन सा खाना खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए, उसको जो चूज करने की कला होती है, जो प्रैक्टिस होती है, उसको क्या बोला जाता है, उसको हम गैस्ट्रोनॉमी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गैस्ट्रोनॉमी। और गैस्ट्रो वर्ड जब भी आएगा ना, ये आपको ध्यान रखनी है कि गैस्ट्रो वर्ड जब भी आएगा तो इसका मतलब वहां पे स्टमक से रिलेटेड बात हो रही है, पेट से रिलेटेड बात हो रही है। और आपको पता है खाना भी किससे संबंधित हो गया, पेट से संबंधित हो गया, यानी कि स्टमक से संबंधित हो गया। ठीक है, तो अगर गैस्ट्रो वर्ड किसी भी वर्ड में आता है तो आपको पता लग जाएगा कि वहां पे जो बात हो रही है ना वो स्टमक से रिलेटेड हो रही है। ये रूट वर्ड आपको नोट डाउन करते हुए चलने हैं। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड हमारा है किलिंग ऑफ ए चाइल्ड और इन्फेंट। चाइल्ड तो आपको पता है, इन्फेंट मैंने होता है नवजात शिशु, जो भी न्यू बोर्न बेबी होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम इन्फेंट बोल देते हैं। ठीक है, न्यू बोर्न बेबी, नया नया जो बच्चा पैदा हुआ है उसको हम इन्फेंट बोल देते हैं। अब अगर उसकी हत्या की जाती है, देखो एक वर्ड बताया था मैंने आपको प्रीवियस क्लास में, इसके ऊपर एक पूरी वीडियो है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप विजिट करके देख सकते हैं। साइड वर्ड जो होता है ना, ये जब भी आएगा ये किससे रिलेटेड होता है, किलिंग से रिलेटेड होता है। ठीक है, किलिंग से या मर्डर से रिलेटेड होता है। देखो अब साइड वर्ड तो इसमें आ गया और इन्फेंट वर्ड यानी कि नवजात शिशु, तो नवजात शिशु की जो हत्या होती है that thing is known as infanticide. उसको हम क्या बोलते हैं, इन्फेंटिसाइड। जैसे सुसाइड होता है, सुसाइड मतलब खुद की हत्या। साइड वर्ड आ गया ना, साइड वर्ड जब भी आता है तो इसका मतलब वहां पे किलिंग की बात हो रही होती है। एक बार हम जल्दी से नेक्स्ट स्लाइड में सारे जितने भी इससे रिलेटेड वर्ड है ना उनको रिवाइज करते हैं। तो देखो सबसे पहला यहाँ पे सुसाइड सभी को पता है, killing one self. One self मतलब खुद की बात हो रही है। मैट्रीसाइड, मैट्री मैंने आपको याद कराया था, मैट्री मात्र, मात्र मतलब मदर से रिलेटेड, मदर है तो मदर की हत्या को हम क्या बोलते हैं? मैट्रीसाइड बोलते हैं। Next word is patricide. Patri पितृ, पिता से रिलेटेड, फादर से रिलेटेड, तो किलिंग ऑफ वंस फादर क्या बोला जाता है? पैट्रीसाइड बोला जाता है। Next word is fratricide. Fratri होता है ब्रदर से रिलेटेड, इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, एफ को देख के फादर नहीं लगाना। फ्रेट्रीसाइड जो होता है वो ब्रदर से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट वर्ड इन्फेंटिसाइड, ये तो आज का क्वेश्चन ही था, ये हमने कर लिया। Next word is feticide. Feticide को समझते हैं। देखो एक वर्ड होता है फीटस, और फीटस वर्ड जो है ना वो भ्रूण के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, भ्रूण के लिए। तो फीटिसाइड क्या होता है? भ्रूण हत्या होता है। और अगर हम कहते हैं गर्ल फीटिसाइड तो उसका क्या मतलब होता है? कन्या भ्रूण हत्या। तो फीटिसाइड क्या हो गया? किलिंग ऑफ अनबॉर्न चाइल्ड, मतलब जो बच्चा पैदा नहीं हुआ उसको क्या बोलते हैं? भ्रूण बोलते हैं, फीटस बोलते हैं, तो उसकी हत्या को हम फीटिसाइड बोलते हैं। इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड, ये वे दवाइयां एक तरीके से होती हैं या ऐसा कोई केमिकल जिसका प्रयोग किया जाता है इंसेक्ट्स को, यानी कि कीट पतंगों को, पेस्ट्स को मारने के लिए। तो ये दोनों सेम सी चीजें होती हैं। और होमिसाइड क्या होता है? देखो आपको पता होगा कि जो इंसान होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? होमोसेपियंस हम कहते हैं। तो होमो मीन्स क्या होता है? सेम। सेम मतलब हमारे सेम, हमारे सेम यानी कि इंसान। तो इंसान की अगर हत्या की जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? होमिसाइड बोलते हैं, यानी कि किलिंग ऑफ ह्यूमन बीइंग। तो ये सारे के सारे वर्ड इंपॉर्टेंट है, ये आप हमने इकट्ठे यहाँ पे रिवाइज कर लिए। नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम बढ़ते हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। One who believes in offering equal opportunities to women in all sphere. One who believes, जो विश्वास करता है, in offering, offer करने में, equal opportunities, समान opportunities, समान अधिकार, to women, महिलाओं को, in all sphere। ऐसा व्यक्ति जो विश्वास करता है कि महिलाओं को भी सभी जगह बराबर अधिकार मिलने चाहिए, उस व्यक्ति को हम क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन में पूछ रखा है। तो देखो इसको समझने से पहले मैं एक आपको वर्ड बता दूं कि एक वर्ड होता है फेमिना, और ये जो फेमिना वर्ड आता है ना, ये फेमिना वर्ड हमेशा किससे रिलेटेड होता है? वुमेन से रिलेटेड होता है, महिलाओं से रिलेटेड होता है फेमिना वर्ड जब भी आएगा, ठीक है। तो आपको किसी भी वर्ड में दिखता है ये वाला वर्ड, तो आपको इतना अंदाजा तो कम से कम लग जाना चाहिए कि वहां पे महिलाओं की बात हो रही है। अब एक आइडिया होता है फेमिनिज्म। फेमिनिज्म देखो जिस तरीके से टेररिज्म होता है, जिस तरीके से हिंदुइज्म होता है, ये सारे के सारे बिलीफ हैं, विश्वास हैं, कुछ अच्छे हो सकते हैं, कुछ बुरे हो सकते हैं। फेमिनिज्म क्या होता है? फेमिनिज्म होता है नारीवाद।
नारीवाद, यानी कि उस आइडिया को, उस बिलीफ को क्या कहते हैं कि महिलाओं को समान अधिकार मिलने चाहिए, उसको तो फेमिनिज्म बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे वो बिलीफ नहीं पूछ रखा, यहाँ पे पूछ रखा है वन who, यानी कि ऐसे पर्सन को क्या कहते हैं, तो ऐसे पर्सन को हम क्या बोलेंगे, फेमिनिस्ट। जैसे टेररि, टेररिज्म का क्या हो जाता है, टेररिस्ट हो जाता है, उसी तरीके से यहाँ पे फेमिनिस्ट है, उसी तरीके से फेमिनिज्म का क्या हो गया, फेमिनिस्ट हो गया। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन हो गया, ये पहले वाला हमारा करेक्ट आंसर है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। लेकिन बाकी भी ये दो वर्ड यहाँ पे लिखे हैं, तो देखो इनको भी डिस्कस करते हैं। फेमिनिज्म भी हमने डिस्कस कर लिया, अब एफेमिनेट वर्ड देखते हैं। इसमें भी हमको फेमिना वर्ड दिख रहा है जो कि किससे रिलेटेड है, वुमेन से रिलेटेड है। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड है, ये हम किस पर्सन के लिए यूज करते हैं, ये एक ऐसे व्यक्ति के लिए, व्यक्ति यानी कि यहाँ पे मैं मेल की बात कर रहा हूं, ठीक है, ऐसे मेल के लिए हम इस वर्ड का प्रयोग करते हैं जिसकी जो गुण होते हैं वो औरतों की तरह होते हैं। तो औरताना गुण वाला जो व्यक्ति होता है ना, उसके लिए हम इस वर्ड का प्रयोग करते हैं। और ये जो वर्ड है ये एसएससी सीजीएल के अंदर आया हुआ है, ठीक है, एसएससी के ऑलमोस्ट हर एग्जाम के अंदर इस वर्ड को कई बार पूछा जा चुका है, इसीलिए मैंने इस वर्ड को भी यहाँ पे इंक्लूड किया है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ पढ़ते हैं, और नेक्स्ट वर्ड हमारा है a doctor who treats children. ऐसे डॉक्टर को हम क्या कहते हैं जो चिल्ड्रन को ठीक करता है, ट्रीट करता है। चिल्ड्रन वर्ड आता है ना, इसके लिए भी एक रूट वर्ड होता है, that is paedo, P A E D O. ये वर्ड जब भी आएगा तो आपको अगेन अंदाजा लग जाना चाहिए कि वहां पर किसकी बात हो रही है, चिल्ड्रन की बात हो रही है, बच्चों की बात हो रही है, ठीक है। तो पेडिट्रिशियन, पेडिट्रिशियन हो गया जो बच्चों का डॉक्टर होता है। अब नेक्स्ट वर्ड क्या लिखा है, पेडोलॉजी लिखा है। लॉजी वर्ड जब भी आता है, जैसे zoology, biology, psychology, cryptology, ये किससे रिलेटेड, स्टडी से रिलेटेड। तो बच्चों की जो स्टडी होती है उसको हम क्या बोल देते हैं, पेडोलॉजी बोल देते हैं। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। Next is one who can think about the future with imagination and wisdom. देखो नॉर्मली हम ऐसे सुनते हैं अपने घरों में कि वो व्यक्ति दूरदर्शी था, उसको आगे की बातों का पता था। तो ऐसा जो व्यक्ति होता है जिसको नॉर्मली नॉर्मली हिंदी में हम दूरदर्शी कहते हैं, इंग्लिश के अंदर उसको विजनरी बोला जाता है। भाई वो पर्सन विजनरी था, उसको आगे की बातों का पता था, वो अपनी इमेजिनेशन के बल पे और अपने विजडम के बल पे, इमेजिनेशन मतलब कल्पना के बल पे और विजडम मतलब बुद्धिमत्ता के बल पे वो आगे की चीजें देख सकता था। तो ऐसा व्यक्ति जो आगे की चीजें देख सकता है उस पर्सन को हम क्या कहते हैं, विजनरी बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट है गिव एंड रिसीव म्यूचुअली। देखो गिव एंड रिसीव, लेना और देना म्यूचुअली, म्यूचुअली मतलब होता है आपस में। इसका क्या मतलब होता है, मान लो ये ए है ये बी है, अगर ये अपना म्यूचुअली स्थान चेंज कर लेते हैं परस्पर, म्यूचुअली मतलब क्या होता है, परस्पर। ये हमने छोटी क्लासों में पढ़ा है कि परस्पर ए और बी ने अपना स्थान चेंज कर लिया, यानी कि बी की जगह ए आ गया, ए की जगह बी आ गया, तो इसको म्यूचुअली बोलते हैं। और गिव एंड रिसीव म्यूचुअली उसको बोलते हैं रेसिप्रोकेट। रेसिप्रोकेट का मतलब एक तरीके से बदला होता है।
जैसा उसने किया वैसा ही हम कर रहे हैं। अगर वो हमारे लिए अच्छा कर रहा है तो हम उसके लिए अच्छा कर रहे हैं, अगर वो बुरा कर रहा है तो हम उसके लिए बुरा कर रहे हैं। That word is known as reciprocate. इसकी अच्छे से डेफिनेशन हम इस स्लाइड के अंदर समझेंगे जो कि हमारी नेक्स्ट स्लाइड है, और वो क्या है, इस तरीके से है कुछ। Reciprocate is to do something for someone who has done something similar for you, to feel toward somebody in the same way as they feel towards you. यानी कि किसी पर्सन के लिए वैसा ही करना जैसा उसने किया है, ताकि वो वैसा ही फील कर सके जैसा हमको फील हुआ था। तो उस चीज को हम क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकेट बोलते हैं। इस पिक्चर के द्वारा आप अच्छे से उस चीज को समझ सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हमारी कुछ इस तरीके से है, a building where audience sits. Audience हम किसको कहते हैं? ऑडियंस हम कहते हैं श्रोतागण, जो सुनने वाले होते हैं या जो देखने वाले होते हैं कोई भी प्रोग्राम, ठीक है, उसको हम श्रोतागण कहते हैं, ऑडियंस कहते हैं। और ऑडियंस के बैठने के लिए एक पर्टिकुलर प्लेस होता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑडिटोरियम बोलते हैं। कुछ इस तरीके का होता है, ये आपने देखा होगा, नहीं तो अभी आप पिक्चर में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। The first model of a new device. देखो, मान लो कोई कंपनी नया मोबाइल लॉन्च कर रही है, तो वो ऐसे तो नहीं है स्टार्टिंग में बीस पच्चीस हजार मोबाइल बना देगी। पहले वो एक मोबाइल बनाती है पूरे का पूरा, उसको देखेगी, अपने जो क्लोज वो भी जो भी पर्सन होंगे मेन उनको दिखाएगी, बाद में वो नए मोबाइल और बनाते हैं। तो जो सबसे पहला होता है, ये कोई डमी नहीं है, होता असली है, लेकिन जो सबसे पहला किसी भी चीज का, the first model of a new device, किसी भी नए डिवाइस का जो पहला मॉडल होता है ना, उसको हम क्या बोल देते हैं, प्रोटोटाइप बोल देते हैं। I hope ये बात को आपको समझ में आ गई होगी। तो इसमें ये प्रोटोटाइप की डेफिनेशन लिखी है, अगर आप चाहें तो वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, अदरवाइज वही चीज है जो मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। Tough tissues in joints, joint जोड़, टिश्यू क्या होते हैं, उत्तक को कहते हैं। देखो सेल, सेल अलग चीज होती है, सेल तो कोशिका होती है, और सेल जब मिलते हैं तो टिश्यू बनते हैं। टिश्यू क्या होते हैं, उत्तक होते हैं। तो यहाँ पे टिश्यू की बात हो रही है जो ज्वाइंट्स को कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर तो लिगामेंट है, जैसा कि क्वेश्चन में आया था, लेकिन अगर हम साइंस की लैंग्वेज में और थोड़ा सा अंदर जाके देखें तो ये दो तरीके के होते हैं, एक तो टेंडन होता है और एक लिगामेंट होता है। टेंडन क्या होता है, जो मसल और बोन को कनेक्ट करता है, यानी कि हड्डी को और मांसपेशी को जो कनेक्ट करता है उसको हम टेंडन कहते हैं। और जो हड्डी और हड्डी को कनेक्ट करता है, यानी कि एक हड्डी को जो दूसरी हड्डी से कनेक्ट करता है, उसको हम क्या बोल देते हैं, लिगामेंट बोल देते हैं। तो इस तरीके से आपको ये चीजें अच्छे से याद रखनी है। नेक्स्ट वीडियो की तरफ चलते हैं। The study of maps, maps की स्टडी को, नक्शों की स्टडी को क्या कहते हैं, तो उसको हम कार्टोग्राफी बोलते हैं। और ऐसा व्यक्ति, अगर क्वेश्चन ऐसे होता कि वन who makes map, जो नक्शों को बनाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कार्टोग्राफर बोल देते हैं। तो ये दोनों अलग अलग वर्ड हैं, ध्यान से समझना है इसको। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। A person who breaks into House in order to steal. देखो यहां पे सबसे पहली चीज तो ये ब्रेक इनटू, ब्रेक इनटू एक फेरेजल वर्ब होती है। क्या होती है? फेरेजल वर्ब। मैं हर बार बताता हूं वीडियो में कि जब भी वर्ब प्लस में प्रीपोजिशन मिलती है ना तो एक नया मीनिंग निकलता है और उसी चीज को हम फेरेजल वर्ब बोल देते हैं। यहाँ पे ब्रेक क्या होगी? वर्ब होगी, और इनटू क्या होती है? प्रीपोजिशन होती है। ब्रेक इनटू का क्या मतलब होता है? जब कोई व्यक्ति चोरी करने के लिए किसी के घर में घुसता है तो उसको ब्रेक इनटू कहते हैं, विदाउट उनकी परमिशन के। तो ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहते हैं, वो इस क्वेश्चन के अंदर पूछ रखा है, तो उसको हम बर्गलर बोलते हैं। बर्गलर बोला जाता है उस चोरी करने वाले को जो घर तोड़ के घुसता है या दरवाजा तोड़ के। तो ये आप पिक्चर के द्वारा समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The study of the origin and history of the words. देखो अभी हमने जितने भी वर्ड डिस्कस किए, मैंने आपको बताया कि फेमिना वर्ड महिलाओं के लिए होता है, पेडो वर्ड बच्चों के लिए हम यूज करते हैं, इस तरीके के बहुत सारे मैंने आपको रूट वर्ड बताए। तो इनकी भी तो एक अलग से स्टडी होती है ना कि कौन सा वर्ड कौन सी लैंग्वेज से आया, उसमें उस रूट वर्ड का क्या मतलब होता है। तो जो ये स्टडी होती है, the study of the origin and the history of the word, शब्दों का ओरिजिन कैसे हुआ, वे उत्पन्न कैसे हुए और उनकी हिस्ट्री क्या है, उनका इतिहास क्या है, ये जो सारी चीजें हैं ये हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ते हैं। इसको एटाइमोलॉजी कहा जाता है। एटाइमोलॉजी इसी चीज को कहा जाता है, the study of the origin and history of the words. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Next is one who can walk on rope, tight rope walker. ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं जो रस्सी के ऊपर चल सकता है? ठीक है, पहले मैं एक बार पिक्चर दिखा देता हूं आपको। ये देखो, इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि कोई एक पर्सन है जो रस्सी के ऊपर चल रहा है। तो ऐसे पर्सन को हम क्या कहते हैं? ऐसे पर्सन को हम कहते हैं भाई फनाम्बुलिस्ट। क्या बोलते हैं? फनाम्बुलिस्ट बोलते हैं। ठीक है, फनाम्बुलिस्ट रस्सी पर चलने वाले को बोलते हैं। एक और इंपॉर्टेंट रूट वर्ड है, ये आप नोट करें, सोमना, S O M N A. और सोमना वर्ड किससे रिलेटेड होता है? स्लीप से रिलेटेड होता है, नींद से रिलेटेड। ठीक है, और एक वर्ड जो है यहाँ पे वो है सोमनाम्बुलिस्ट, सोमनाम्बुलिस्ट। तो इस वर्ड का क्या मतलब होता है? देखो मेरे ख्याल में तो आप अंदाजा लगा पाए होंगे यहाँ पे, क्योंकि हमने देखा फनाम्बुलिस्ट तो होता है रस्सी पे चलने वाला, ठीक है, सोमना मतलब होता है नींद, तो सोमनाम्बुलिस्ट कौन हो गया? नींद में चलने वाला। तो नींद में चलने वाला is the correct answer for this particular question. और सोमना वर्ड अब से अगर आपके आगे आता है तो आपको अंदाजा लग जाना चाहिए कि वहां पे स्लीप की बात हो रही है, वहां पे नींद की बात हो रही है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड आज की क्लास का है belonging to all parts of the world.
मान लो बल्ब का आविष्कार किया, एडिसन ने किया, हम सभी को पता है, तो क्या उसने सिर्फ अपने लिए किया या अपने देश के लिए किया? नहीं, उसने पूरे संसार के लिए किया। तो ऐसे व्यक्ति जो पूरे संसार को अपना घर समझते हैं उन व्यक्तियों को हम क्या बोल देते हैं? कॉस्मोपॉलिटन बोल देते हैं। ठीक है, cosmopolitan is the correct answer for this particular question. बाकी ये जो वर्ड है ना, ये भी सिनोनियम ही है इसके। यूनिवर्सल भी सांसारिक से रिलेटेड होता है। यूबिक्यूटस का मतलब होता है सर्वव्यापी। क्या मतलब होता है? सर्वव्यापी। ऐसी कोई चीज या पर्सन जो हर जगह पाया जाता है उसको हम सर्वव्यापी बोलते हैं। एक और वर्ड है इससे रिलेटेड, that is omnipresent. क्या वर्ड है? Omnipresent. Omnipresent, omni word again ये आप नोट डाउन करते रहें कि ओमनी वर्ड जब भी आता है इसका मतलब वहां पे ऑल की बात हो रही होती है, सभी की बात हो रही होती है। ओमनी मतलब सभी, प्रेजेंट मतलब प्रस्तुत। ऐसी कोई चीज जो हर जगह प्रेजेंट होती है, that thing is known as omnipresent. तो ये सारे के सारे आपस में सिनोनियम है, लेकिन इस क्वेश्चन के हिसाब से जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट वाला है। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है? One who hates Mankind. देखो दो रूट वर्ड है, एक वर्ड होता है फाइल, ठीक है, और एक वर्ड होता है मिजो। फाइल जो वर्ड होता है ना वो हम लव के लिए यूज करते हैं, और मिजो जो वर्ड होता है वो हम हेट के लिए यूज करते हैं। ठीक है, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। फिर एक आपने जीके में क्वेश्चन पढ़ा होगा कि मानवता के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, तो एंथ्रोपोलॉजी एक वर्ड होता है। क्या होता है? एंथ्रोपोलॉजी। अब देखो यहां पे ध्यान से, लॉजी मतलब तो स्टडी, इसका मतलब ये जो एंथ्रोप वर्ड बच गया ना, ये किससे रिलेटेड हो गया? मैनकाइंड से रिलेटेड हो गया। तो एंथ्रोपोलॉजी किसका अध्ययन? मानवता का अध्ययन हो गया। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? मिसएंथ्रोप। मिजो मतलब किससे रिलेटेड? हेट से रिलेटेड। एंथ्रोप किससे रिलेटेड? मानवता से रिलेटेड। तो ऐसा व्यक्ति जो मानवता से हेट करता है उसको हम क्या बोल देते हैं भाई? मिसएंथ्रोप बोल देते हैं। यही क्वेश्चन में पूछ रखा है कि मानवता से हेट करने वाले को हम क्या कहते हैं। अब मान लो क्वेश्चन इस तरीके से आ जाता है कि फिलैंथ्रोपिस्ट क्या होता है? फिलैंथ्रोपिस्ट, तो फिलैंथ्रोपिस्ट क्या होएगा? फाइल वर्ड आया किससे रिलेटेड? लव से रिलेटेड। एंथ्रोप वर्ड किससे रिलेटेड? मैनकाइंड से रिलेटेड। तो नॉर्मली I S T किसके लिए आता है? पर्सन के लिए आता है। तो ऐसा पर्सन जो मानवता से प्यार करता है उसको तो हम फिलैंथ्रोपिस्ट बोलेंगे, और ऐसा पर्सन जो मानवता से हेट करता है उसको हम मिसएंथ्रोप बोलेंगे। और जो मानवता की स्टडी होती है उसको हम क्या बोलेंगे? एंथ्रोपोलॉजी बोलेंगे। तो बड़ी आसान सी चीजें हैं, आप कॉन्टिन्यूअसली अगर पंद्रह बीस वीडियो भी देखते हैं तो आपको चीजें ऐसे लगेंगी जैसे आने लग जाएंगी सारी की सारी। ठीक है, तो आप कॉन्टिन्यूअसली इन चीजों को देखिए, आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे। Next is one who goes to settle in another country. ऐसा व्यक्ति जो सेटल होने के लिए दूसरे देश में जाता है, यहाँ पे घूमने की बात नहीं हो रही। तो दो वर्ड होते हैं, एक वर्ड तो होता है इमिग्रेंट, ठीक है, और एक वर्ड होता है एमिग्रेंट। एमिग्रेंट जो यहां पे लिखा हुआ है, अब यहां पे आप एक चीज आपको नोटिस करनी है कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे देश से हमारे देश में आ रहा है, आई मतलब क्या होता है, इन, आना, दूसरे देश से हमारे देश में आ रहा है तो उसको हम इमिग्रेंट बोलेंगे। लेकिन अगर कोई व्यक्ति हमारे देश से दूसरे देश में जा रहा है ना, मतलब एग्जिट कर रहा है, ई से एग्जिट, तो उसको हम एमिग्रेंट बोलेंगे। यहाँ पे क्या लिख रहा है, one who goes to settle in another country, दूसरे देश में अगर कोई जा रहा है तो उसको एमिग्रेंट बोला जाएगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है, हमारे देश से एग्जिट कर रहा है। एग्जिट करना क्या, निकलना होता है। लेकिन अगर कोई दूसरे देश से हमारे देश में आ रहा होता तो उसको हम क्या बोल देते, इमिग्रेंट बोल देते। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, constant effort to achieve something. कोई भी आपको लक्ष्य प्राप्त करना है उसके लिए ना हमको कांस्टेंट एफर्ट करने पड़ते हैं। ऐसे नहीं दस दिन पढ़ के छोड़ दिया, पंद्रह दिन, कई बार बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है। लेकिन अगर हमको सफलता दिखाई नहीं भी दे रही है उसके बावजूद भी जो संयम रखना होता है, जो लगातार मेहनत करनी होती है, उसके लिए इंग्लिश में क्या वर्ड होता है, तो मेरे ख्याल से ये वर्ड ऑफ the day आज का जो आपको याद रखना है हमेशा के लिए कि परसीवरेंस उसको बोलते हैं। पर्सन के अंदर परसीवरेंस होनी चाहिए, कांस्टेंट एफर्ट, लगातार एफर्ट लगाना टू अचीव समथिंग, किसी भी चीज को अचीव करने के लिए, उसे परसीवरेंस कहते हैं। इसका सिनोनिम है परसिस्टेंस, इसका भी यही मतलब होता है, in doing something despite difficulty और delay in achieving success. Despite का क्या मतलब होता है? डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद। क्या मतलब होता है? के बावजूद। और बंदा लगा रहे लगातार, किसके बावजूद? डिफिकल्टी के बावजूद या फिर डीले हो, डीले मतलब देरी के बावजूद। हमारा लक्ष्य प्राप्त करने में अगर कोई दिक्कतें आ रही हैं या देरी हो रही है, उसके बावजूद भी अगर कोई पर्सन लगा रहता है ना, that thing is known as perseverance कहा जाता है। और डिस्पाइट के साथ मैं एक छोटी सी बात आपको बता दूं कि जो डिस्पाइट वर्ड होता है ना, इसके साथ कभी भी ऑफ नहीं आता। और ये क्वेश्चन बार बार आ चुका है, आपको डिस्पाइट के साथ ऑफ लगा के देंगे, आपको डायरेक्ट गलत कर देना है कि उसी वाले पार्ट में एरर है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और वीडियो भी हम बनाते रहेंगे, रेगुलरली ये वीडियो आएंगी, तो आप भी रेगुलरली कनेक्टेड रहिए। कोई भी आपका सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए पीडी कैंपस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।